हुआवे दोस्तों दो कदम आगे निकला एंड्रोइट के कमबैजन में आप सब जानते हैं कितने टाइम से हुआवे के साथ पंगा चल रहा था यूएस बैन को लेकर अब हुआवे ने अपना नया ओएस लोंज कर दिया है और इस ओएस का नाम है हर्मनी ओएस ये ओएस में कहूंगा आपको पूरी तरह से टकर देगा गूगल के एंड्रोइट को बलकि जो गूगल ने फ्यूचर की प्लैनिंग कर रही है उसको भी इससे जटका लगने वाला है मैं ऐसा क्यों कहा रहूँ अभी आपको सब पता चल जाएगा पहले हम बात कर लेते हैं इस OS की खास बात क्या है देख एक तो खास बात यह है जो भी आपको हुआवे या ओनर की डिवाइसिस मिलेंगे उन सब में आपको सेम OS देखने को मिलेगा पिचाए वो ओनर का स्मार्ट टीवी, स्मार्ट वोच, स्मार्ट फोन या फिर टैबलेट या कुछ भी सब में आपको सेम OS देखने को मिलेगा और अगर हम परफोर्मेंस की बात करते हैं तो जो परफोर्मेंस रहेगी यही OS देखने को मिल जाएगा तो यहाँ पर Android और Windows दोनों को ही पूरी टकर मिलने वाली है Huawei के इस नई OS के साथ में आगे बढ़ने से पहले आप मुझे कमेंट्स में बताओ अगर आपको यह OS मिलते हैं बहुत सारे फीचर्स के साथ तो क्या आप इसको Android की जगा पर लेना पसंद करेंगे यह सोर नो में मुझे एक कमेंट्स में बताना वीडियो गर आपको अच्छा लगए तो वीडियो को लाइक करना मत बूलेगा साथ में सब्सक्राइब भी कर लेना अगर आपने में तक नहीं किया तो अगर हमें इस OS की बात करते हैं तो यह Micro Kernel Based Distributed OS है सबी प्लेटफोर्म्स के लिए और साथ में अच्छी बात ही है जो भी Android एप्स हारी है उनको भी यह सपोर्ट करेगा और मैं आपको एक बात और बता दू जैसे कि मैंने आपको बताया यह Micro Kernel Based OS है कुछ ताइम पहले आपने रूमर सुने होंगे फुश या OS के बारे में जो कि कुछ ताइम बात Android का रिप्लेस्मेंट होने वाला है Google की तरफ से और यह भी होने वाला है Micro Kernel Based OS तो Google तो यह आपको कुछ साल बात देगा लेकिन Huawei ने यह आपको अभी दे दिया है यही मैं गहारा था कि Huawei दो कतम आगे निकला Android के comparison में Micro Kernel Based OS होने का फायदा यह होगा अलगलग device के लिए आपको OS मिल जाएगा वो भी बिना किसी compromise के ऐसा नहीं है कि आपको कहीं ना की compromise करना पड़ेगा हर तरफ आपको next level का experience होगा ऐसा Huawei का कहना है अगर हम security की बात करते हैं तो security में भी यह 4-5 गुराब बैटर है जो आपको आज ही डेट में security मिल रही है उसके comparison में अब देखना ही होगा लोग इसको किस तरह से लेते हैं क्या वो Android की जगा इसको पूरी तरह से adopt कर पाएंगे या फिर अभी इनने काफी time लग जाएगा पूरी तरह से develop होने में यह अब देखना होगा क्या निकल के आता है आने वाले time में फिलाल तो यह जो OS ही आपको TV में देखने को मिलने वाले हैं कल owner का TV लोंज है जहाँ पर आपको पहली बार यह OS देखने को मिल जाएगा लेकिन जो smartphone हैं वहाँ पर इसको आने में भी थोड़ा और time लग जाएगा उसका हमें भी वेट करना पड़ेगा तो देखते हैं आने वाले time में क्या Huawei एपल बन पाएगा चुकि एपल का भी सेम ऐसा ही है सोफ्टर हार्डवेर सब कुछ खुट का है यहाँ पर इसका भी ऐसा ही है बोने वाला है US में तो Huawei ने पूरी टक्कर दे रखिया एपल को अब बाकी कंट्रीज में क्या होता है इसका वो हम देखेंगे आने वाले time में आप मताओं मुझे comments में आप इसके बारे में क्या कहते है कि आने वाले time में आप Android की जगा इसको यूज कर पाएंगे और Money OS को आपका क्या कहना है comments में बताना मुझे मुझे लगता है अभी हो आवे को थोड़ा time लगेगा पूरी तरह से trust build करने में मुझे उमीद है कि आपको कुछ help मिली होगी आज की वीडियो से अगर आपको help मिली हो तो वीडियो को लाइक और शेकर ना मत भूलेगा बिलते हैं विर किसी और वीडियो में थैंक्स रोचिंग देस वीडियो